हेलो फ्रेंड्स रादे रादे फ्रेंड्स यह देखिए आज हमने अपने बाल गोपाल जी के लिए यह कोट बनाया है यह देखिए इसको हमने जालियों से बनाया है देखिए ये कोट हमने अपने साथ और आर्ट नमबर ठाकुर जी के दिली बनाया है तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं ये कोट हमने कैसे बनाया अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जाते से जादर शियर करें और बैल आइकन क ट्र έक हो कर दो सक्षाली ये की युजए होना प्रेंड्स मुनाते हैं देखिए सबसे फहले हम यह पर फंदी डाल लेते हैं इससिंगल दागे से डालेंगे हैं इस तरह से इस state장 हम ऐसेगी हैं साथ मृ सिंपल ही डालेंगे यह दिखिए एंसरों टॉटल 26 फंदे यहाँ डाल लेते हैं देखें फेंड्स हमने यहाँ पर टोटल 20 इसमें दाल लिए, और दस नंबर के सलाई लिए है तो यह देखिए इसको बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर नैक का बोटर बनाएंगे और उल्टा बनाएंगे देखिए दोनों साइड से इसको हम उल्टा उल्टा बुनेंगे यह देखिए इस तरह से यह इसकी फर्स्ट रो है और इसको हम उल्टा बना लेंगे इस तरह से फर्स्ट रो बनाकर कम्प्लीट करते हैं यह देखिए यह इसकी फर्स्ट रो हमने बनाकर त्यार कर ली है और इसको हमने उल्टा बनाया है अब इसकी सेकेंड रो बना लेंगे और यह देखिए इसको भी हम उल्टा ही बनाएंगे जैसे हमने first row बनाई थी उल्टी उसी तरीके से यह इसकी second row बना लेंगे और यह दिखिए इसको हम उल्टा बनाएंगे इक पूरी रोऊ बनाकर तियार करते हैं यह देखे रोऊ हमने complete कर लिया है एक फंदा छोड़ दिया इसको हम धागे को पीछे लेकर जाएंगे और यह फंदा उतार लेंगे यह देखे रोऊ हमने इस तरह से बनाकर complete कर लिया है साइट से उल्टी उल्टी देखें यह इसके हमने टूर ए बना ली है दोनों साइट से उल्टी Sultan NICK एक इस तरह से आधे क स के अ कि टूर वर बना लिटे है यह देखे फोर रो इसकी बनाकर हमने कम्प्लीट कर ली है दोनों सैट से उल्टी-उल्टी अब इसमें हम फंदे बढ़ाएंगे जाली से इदेखे सबसे पहले हम जो नेक का बोटर है इसको बनाने के बाद अब बटन पट्टी का बोटर है इसके फंदे बनाएंगे दो 2 तीन तीन फंदे हमने यह उल्टे बना लिए जह पीछे करेंगे अब यहां पर 2 फंदे हम सीदे बना लिए एक जदो 3 उल्टे दो फंदे सीदे धागा अपनी साइड अब देखे इस फंदे पर दोनों साइड हमें चांट हमें जानी है इस साइड भी और इस साइड वी दागह अपनी साइड करेंगे बॉनसरी ये देखिए यहाँ पर इस फंदे पर दोनों साइड नैट हो गई गूझ वाला फंदा सीधा हो गया एक फंदा सीधा दो तीन चार चार फंदे हमने यहाँ पर सीधे बना लिए बाजू के नैट डालने के बाद देखिए एक, दो, तीन तीन फंदे तो हमने उल्टे बना लिए बोडर के फिर दो फंदे हमने सीधे बनाए और फिर यहाँ पर यह नेट डाली देखिए नेट एक इस साइड और एक इस साइड इस फंदे पर नेट डाली और इसके बाद एक दो तीन चार चार फंदे हमने सीधे बुन लिए धागा करेंगे यह 4 फंदे हैं बाजु के अब इस फंदे पर यहां भी ञाली यहां भी जाली तो देखिए दखाग अब आप आपनी साइड लेकर इसको सीधा बुनेंगे एक जाली हो गई अब यहां भी घाली डालनी है फिर द्खागा अपनी साइड करेंगे और यहां पर भी जाली बना लेंगे यह देखे इस फंदे पर दोनों साइड जाली हो गई यहां भी यहां भी यह फंदा है सेंटर में लास्ट वाला फंदा सीधा यह देखे लास्ट वाला फंदा सीधा जाली बनाने के बाद यहां पर एक फंदा सीधा है हमारे पास दो तीन और ये चार चार फंदे सीधे बना लिए फिर धा का अपनी साइड करेंगे ये फंदे हैं बैक साइड के अब इस फंदे पर यहां भी जाली यहां भी दोनों साइड हमें जाली बनानी है एक जाली फिर धा का अपनी साइड फंदा सीधा बुनेंगे, ये दूसरी जाली, ये दो जाली इस फंदे पर हो गई, एक यहां पर और एक यहां परी देखिए, लास्ट वाला फंदा सीधा, एक फंदा सीधा हो गया, देखे दो, तीन चार चार फंदे सीधे फिर धागा अपनी साइड अब इस फंदे पर यहाँ भी नैट यहाँ भी नैट देखे धागा अपनी साइड करेंगे एक जाली फिर धागा अपनी साइड यह दूसरी जाली देखे यहाँ पर इस फंदे पर दोनों साइड जाली है यहाँ भी यहाँ भी लास्ट वाला फंदा सीधा एक फंदा सीधा हो गया दो दो फंदे सीधे धागा अपनी साइड करेंगे और यह तीन फंदे है जो इन में से दो फंदे तो हम बना लेंगे उल्टे एक दो धागा करेंगे पीछे और यह फंदा ऐसे उतार लेंगे यह देखिए बोडर के बाद हमने इसकी यह फंदे बढ़ाते वह हैं पूरी सलाई कंप्लीट कर लिया यह इसकी फित्रो है फित्रो हमने कंप्लीट कर लिए सीधी साइड से अब उल्टी साइड से बनाएंगे इसकी सिध्स्त्रो सारे फंदे बुन लेंगे जो जाली वाले फंदे हैं उनको भी हम बुन लेंगे देखिए इस तरह से सिध्स्त्रो इसकी कंप्लीट करेंगे देखिए इस तरह से उल्टा बनाते वे six throw complete करते हैं इसके six throw हमने complete कर ली है अब सीधी side पर है और यहां से इसके seven throw बना लेंगे यह देखे तीन फंदे हम उल्टे बुन लेंगे एक दो तीन धागा करेंगे पीछे पहले हमने दो फंदे सीधे बनाए थे देखे एक दो तीन फंदे उल्टे दो फंदे सीधे और यह फंदा भी सीधा बना लेंगे देखे जाली वाला फंदा है इसको भी सीधा बना लेंगे तो तीन फंदे हो गई सीधे अब इस फंदे पर यहां भी जाली यहां जाली देखिए यह फंदा के लिए दिख रहा है धाग अपनी साइड करेंगे और यहाँ पर जाली बना लेंगे फंदा सीधा बन जाएगा धाग अपनी साइड करके तो जाली बन जाएगी देखिए फिर धाग अपनी साइड और फंदा सीधा यहाँ पर यह जाली डल गई है एक फंदा सीधा, दो, तीन, चार, पांच, और ये छे, छे फंदे होगे सीधे हमारे पास, अब इस फंदे पर यहाँ भी जाली, यहाँ भी जाली, धाग अपनी साइड करेंगे, और फंदा सीधा गुन लेंगे, फिर धाग अपनी साइड करेंगे, और यह फंदा सीधा गुन लेंगे, देखें इस तरह से, यह फंदा सीधा गुन लिया, दोनों साइड हमने जाली बना ली, लास्ट वाला फंदा सीधा है हमारे पास, एक फंदा सीधा हो गया, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे फंदे सीधे हो गये Himand, दोनों साइड के जाली बनानी है, ठाग अपनी साइड करेंगे और सीधा गुन लेंगे तो यह जाली बन picking करेंगि और सीधा हमने इस दो जाली हो गई यहाँ पर دेखें, शन इस जाली फंदा सीधा है लास्ट वाला 2 3 । चार 5 यवांच 곡 20 book tyle भना लिए अब यह जो फंदा यह जो सीधा फंदा दिखुर आपको यहा भी जालिए तो धाल अपनी साइड ले ले कराएंगे एक जाली, फिर धागा अपनी साइड, यह दूसरी जाली, दो जाली डल गई, लाश्ट वाला फंदा सीधा है, एक फंदा सीधा हो गया, दो, तीन, तीन फंदे सीधे धागा अपनी साइड लेंगे, और यहाँ पर दो फंदे, उल्टे, धागा पीछे यह फंदा ऐसे उतार लेंगे, यह देखे हमने इसकी सेवंध रो कंप्लेट कर ली, उल्टी साइड से इसकी एर्ट रो बना लेंगे, और इसको हम उल्टा ही बना लेंगे, यह देखे इस तरह से, उल्टा उल्टा इसको बनाएंगे, जो जाली वाले फंदे हैं, वो भी बन लेंगे, और पूरी रो बनाकर complete करते हैं यह देखे फ्रेंड्स एर्थ रो इसकी हमने complete कर लिए है और यह देखे दो जालियां भी यहाँ पर बना लिए यह देखे थोड़ असा color इसका ऐसा है शयाद आपको परिशानी हो देखने में यह देखे एक दो दो जाली हम इसकी बना चुके हैं जैसे हम हमने दो जाली बनाई है सेम इसी तरीके से हम इसकी चार जाली और बना लेंगे और चार जाली बनाने के पाद फिर दिखाते हैं देखे फ्रेंड्स इसमें हमने साथ जालियां बना लिए हैं बताई थी हमने आपको 6 हैं लेकिन हमने इसमें साथ बना लिएं 6 से फंदे कम प साथ, साथ जाली इसमें हमने बना ली है, अब देखिए इसको हम आगे पीछे और बाजू के पार्ट में डिवाइड करेंगे, साथ जाली बनाने के बाद, तीन फंदे तो ये, बोडर वाले हमें लाच तक उल्टे ही बनाने हैं, ये देखिए, धागा पीछे करेंगे, अब स सीधे फंदे हम सीधे बना लेंगे, ये इसका फ्रेंट पार्ट है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, और देखिए, ये फंदा जो है जाली वाला, जिस पर हमने जाली बनाई थी, तेरवा, तेरा फंदे हमने ये फ्रेंट पार्ट के ले लिए, इसको हम फ्रेंट पार्ट में ही रखेंगे, जाली वाला जो फंदा है, जिस पर हमने जाली बनाई है, इसको हम आगे के पार्ट में रखेंगे, बाजू में नहीं लेंगे, तो यहां से अब हम बाजू के फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छ साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, जोदे, पंदरे, सोले, सत्रे, और ये अठारे, अठारे पंद यहां पर बाजू के हुए, अप देखे, दूसरा पंद आ गए जाली वाला, जिस पर हमने जाली आ बना रखे हैं, इसको हम रखेंगे पीछे, और यही से हम वापस होंगे, अब ये अठारा फंदे ही हम बुल लेंगे, सेकंड रो है इसके बाजू की, दिखिए, ये अठारा फंदे हमने बाजू के बना लिए, यहां तक आ गए, अब यही से हम टरंड करेंगे, और ये इसके थर्ड रो बना लेंगे बाजू की, सीधी साइड है और थर्ड रो है, देखिए, इसको इस तरह से बना लेंगे सीधा है, देखिए, थर्ड रो हम बना कर सीधी साइड से कम्प्लेट करते हैं, देखिए, थर्ड रो हम ने सीधी साइड से बना ली है, अब इसकी उर्टी साइड बराएंगे, और यहां से इसकी फोर्थ रो बना लेंगे, उर्टी साइड से, देखिए इस तरह से इसकी फोर्थ रो बना कर हम कम्प्लीट कर लेते हैं देखे फ्रेंड्स अब इसकी सीधी साइड पर है और फिप रो बना लेंगे यहां से एक फंदा हम कम करेंगे यहां से दो फंदों को एक फंदा बना कर एक फंदा कम करेंगे यह फंदा कम हो गया बाकि सारे फंदे बुन लेंगे एक फंदा हम इसका लाश्ट में कम करेंगे फिप रो में दो फंदे इस रो में हम इसके कम कर लेंगे देखे, दो फंदे बच गए हमारे पास, तो यहाँ पर इन दो फंदों को एक कर लेंगे, यह देखे, यह इसके फिप्तरो है, अब उल्टी साइड है, उल्टी साइड हम पूरी उल्टी बना लेंगे, यह उल्टी साइड से इसके 6 त्रो है, देखे, इस तरह से इसके 6 त्रो बना कर कम्प्लीट कर लेते हैं, उल्टी साइड से, अब इसके बाजू की हम 7 त्रो बना लेंगे, सीधी साइड से, और यहाँ से भी हम 1 फंदा कम करेंगे, 7 त्रो है और सीधी साइड है, तो 2 फंदों का एक फंदा बना लेंगे दो फंदों का एक हो गया पूरी सलाई हम सीधी बना लेंगे और एक फंदा हम लाश्ट में कम करेंगे इस तरह से बाजू के चार फंदे यहां पर कम हो जाएंगे यह देखिए इस तरह से दो फंदे रह गए तो यहां पर इन दो फंदों को एक बना लेंगे यह बाजू की सेवंध रो है वाज के देखिए इस तरह से दो फंदों को एक बना लिया City दो फंदे हमने कम कर ली तो हमें ना टोटल यहां पर बाजू के चार फंदे कम किये हैं यह देखे अब इसकी एर्थरो बनाएंगे और उल्टी साइड पर हैं उल्टी साइड से इसको हम उल्टा ही बना लेंगे यह देखे यह हमने इसकी एर्थरो बना कर कम्प्लीट करेंगे देखे अब इसकी सीधी साइड पर हैं और नाइंतरो बना लेंगे इसको हम सीधी साइड से उल्टा बनाएंगे ये इसकी नाइंध रो है और सीधी साइड से इसको उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छेंगे साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे और ये चोदे, चोदे फंदे हैं हमारे पास अब उल्टी साइड पर है और उल्टी साइड से इसको उल्टा ही बना लेंगे ये इसकी टैंथ रो है टैंथ रो उल्टी साइड से उल्टा बना कर कंप्लीट करेंगे इस तरह से पूरी रो कंप्लीट करते हैं यह दिखिये अब इसकी 11 रोब बना लेंगे और सीधी साइट से यह को 11 रोब बनाते हुए बंद कर देंगे दो फंदों का एक फंदा करेंगे फिर यह फंदा वापस, फिर दो का एक फिर फंदा वापस दो फंद एक साथ बुनेंगे और फिर ये फंद हम वापस लेंगे फिर दो फंद एक साथ बुन लेंगे और ये फंद हम वापस लेंगे देखे इस तरह से ये पूरी रो हम बंद करतेंगे और बंद करके फिर दिखाते हैं देखे इसको हमने यहां से बंद कर लिया है और इसके एक पर हम लेंद आपको दिखाएंगे इसके साड़े तीन इंच से थोड़ी से कम है आप इसे सवातीन करना चाहते हैं तो आप इस पर दो सलाइया यहां पर कम कर लीजिए मैंने आपके टोटल लेंद इसके दिखा दी हैं अब यह धागा हम कट कर लेंगे धागा थोड़ा सा एक्स्टा कट करेंगे जिससे हम यह धागा सिलाई के काम ले सके देखे इस तरह से कि दागा कट करेंगे और यह फंदा जो है को हमने देखिए थोड़ा सा लूस कर लिया था अब इसके यहां से इसको निकाल कर दागे को कट कर देंगे सोरी टाइट कर देंगे यह हमारी सिलाई के काम आएगा बाद में इस तरह से अब यहां पर हम धागा लगा लेंगे यह इसकी बाजू बना कर हमने इसको हो उपर की साइड रखेंगे जब हम यहां से इसको बनाना शुरू करेंगे तो यह हम उपर की साइड रखेंगे और यह से इसमें अब हम बैक साइड के फंदे गुन लेंगे धागा हमने जॉइंट कर लिया है यहाँ पर अब देखें बैक साइड के फंदे गुनते हैं एक फंदे हम काउंट करके आपको बताएंगे साथ के साथ एक दो तीन चाथ पांच छे साथ आठ नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले, सत्रे, अठारे, उननीस और ये बीस बीस फंदे बैक साइड के हुए देखिए इस साइड से भी हमने फंदा जो था जाली वाला बैक साइड में लिया है और इस साइड से भी इसको बैक साइड में लेंगे अब यहाँ पर दूसरी बाजू के फंदे आ गए इनको बुन लेंगे जैसे हमने फर्स्ट वाली बाजू बनाई है सेकंड को भी हम इसी तरह से बना लेंगे और यह बाजू बनाती है फिर दिखाएंगे यह फंदे नहीं बुनने और यहाँ पर जो जाली वाले हैं दोनों कर गया है एक-एक सलाई देखिए यहाँ पर बना चुके हैं बैक साइड में बना चुके हैं अब एक सलाई की यहाँ से बना लेंगे यहाँ से इसको हम बनाएंगे यह फ्रेंट वाले फंदे हैं दूसरी साइड के इस तरह से लाष्ट के तीन फंदे हैं धागा अपनी साइड लेंगे दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे एक फंदा ऐसे उतार लेंगे यह देखिए अब इसकी दोनों बाज़ों तो अलग हो गई है यहाँ से अब यह उल्टी सलाई पूरी उल्टी बना लेंगे यह इसकी उल्टी सलाई है और बाज़ों बनाने के बाद यह पहली सलाई है बाज़ों अलग करने के बाद देखिए और यहाँ पर यह थोड़ा से हम इसको धागे को टाइट रखेंगे इस तरह से और यह पूरी सलाई हम इसी तरह बना कर कंप्लीट करेंगे यह देखिए 6 सलाई है इसके हमने कंप्लीट कर लिए सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी टोटल फंदे हमारे पास यहाँ पर 45 हैं अब हम सीधी साइड से इसको उल्टा बनाएंगे देखिए इसके सीधी साइड है और इस साइड से इसको उल्टा बना लेंगे यह देखिए इसी तरह से बनाते हुए इसके चार सलाइयां कम्प्लीट करेंगे दोनों साइड से उल्टी उल्टी हमें चार सलाइयां और बनानी है यह देखिए दोनों साइड से उल्ट उल्टे हमने इसके चार सा लाइयां बना ली है इस दो लाइन देखिए इस तरह से बन गई है अब इसके सेधी साइड पर है और यहां से इसको हम बन कर देंगे दो फंदो का एक फंदा बना लेंगे फिर फंदा वापस करेंगे फिर दो का एक फंदा वापस दो का एक फंदा वापस इस तरह से इसको हम बन कर देंगे सारे फंदो को यह देखिए प्रेंड्स आपने देख लिया कितने एजी तरीके से हमने इसको बनाया है अगर आपको मेरे बनाने का तरीका मेरे समझाने का तरीका पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू